क्या आपको डेंगू है? नहीं पता क्या आपने जार्ज करवाई? बहुत टाइम लगता है लियाइटी कानपूर के बारे में सुना है? हाँ पता है, वहाँ के वैज्यानिकों ने डेंगू किट बनाई है डेंगू किट? उससे क्या होगा? अरे उससे तुम खुद खोन में डेंगू वाईरस की चार्ज कर सकते हो और समय पर इलाज करवा सकते हो अच्छा? लेकिन फिर तो वह महंगा होगा? अरे नहीं, सिर्फ सौ रुपे में है तुम जूट बोल रहे हो ना? यकीन नहीं होता तो खुद प्रोफेसर साहत के मूझ से खुलो हम लोगों नी ये एक पिट का निर्मान किया है ये एक पेपर माइक्रो फ्रूइडिक किट है इसमें एक छोटा सा पेपर है अंदर जो प्रिंटेड है अलग-अलग केमिकल्स इसमें प्रिंटेड है और इसमें सिर्फ इतने भर की काम करने की रहती है कि एक ड्रॉप ब्लड का लेकर के यहां जो यह होल है इसमें से डाली है और उसके तहत अगर कोई पेशेंट को डेंगू है तो यहां पर एक छोटी सी लाइन आ जाएगी उसमें एक रेड लाइन जो कि आप आख से देख सकते हैं जैसे डट साब ने बोला कि डेंगी जब होता है चार दिन के बाद और चार दिन के अंतराल पे एक फिनॉमिना स्टार्ट हो जाता है बॉडी में जिसको बहते हैं प्लाजमा लीकेज जिसकी वजह से प्लेट वगएरा नीचे चले जाते हैं तो जरूरत यह है कि कही ना कहीं तीन दिन से पहले इसको डिटेक्ट किया जाए तो मान लीजे कि इस तरह का डिटेक्शन होम लेवल पे हो जाए जहां पर पेशेंट है कई बार पेशेंट आ नहीं बाता है हॉस्पिटल में टाइम पर उसको पदा नहीं चलता कि मैलेरिया है तो बहुत पहले उसको डिटेक्ट कर सकता है तो यही इसका मुखे रूप से उद्देश्य है क्योंकि देखें सिर अल इसमें सिर्फ एक पेपर ही नहीं है इसमें प्लास्टी की सिंग भी है साथ में तो इस वोड़ कास्त अबोट हंडेड रुपीस पर कित